कॉमनवल्ट गोटाले में फसे सुरेश कलमाडी को कॉंग्रिस टिकेट देगी या फिर वो निर्दली उम्मिद्वार की तौर पर चुनाब लड़ेंगे या आज साफ हो जाएगा आज चार बजे इसी को लेकर कलमाडी अपने समर्थों के साथ एक बैठक करने वाले हैं जिसमें लोगों की राय जान कर आगे का फैसला लिया जाएगा खबर है कि पुने से कॉंग्रिस टिकेट कटें के बाद निर्दली केंडिडेट के तौर पर कलमाडी चुनाब लड़ सकते हैं इसे पहले कल सुरेश कलमाडी ने पुने में शक्ति प्रदर्शन किया कलमाडी के समर्थन में बड़ी संख्या में कारे करता पहुंचे कलमाडी का टिकेट काड़ते हुए कॉंग्रिस ने महाराष्ट यूथ कॉंग्रिस के अध्यक्ष विश्वजीत कदम को पूने से उम्मिद्वार बनाया है कलमाडी के जगा टिकेट पाने वाले विश्वजीत महाराष्ट के मंत्री पतंगराव कदम के बेटे हैं